हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel IBBM India में आप सबका welcome है, स्वागत है। और आज मैं आपको Intraday Horse Riding Strategy फिर से लाइव ट्रेड करके दिखाना चाहूँगा, क्योंकि Market में एक बड़ा मूवमेंट आया है और Market में हमें एक गैप डाउन देखने के लिए मिला है। अराउंड थाउजेंड पॉइंट्स Banknifty का हमें गैप डाउन देखने के लिए मिला है। तो यहाँ पर मुझे जो ट्रेड जनरेट हो रही है वो जनरेट हो रही है कॉल option सेल की। तो जो लोग भी Intraday Horse Riding Trade करते हैं वो लाइव देख सकते हैं और मैं यहाँ पर लाइव ट्रेड बनाऊंगा। अब आप देखिएगा यहाँ पर बहुत सारे इमोशंस जनरेट हो सकते हैं कि Market इतना अच्छा गैप डाउन खुला है, क्या यहाँ पे हमें कॉल सेल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। कॉलें ऑलरेडी इतनी ज्यादा टूट चुकी हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि कॉल जिसका रेट क्लोजिंग प्राइस अराउंड 900 था, 895, उसका रेट चल रहा है इस समय स्क्रीन पर 352। क्या हमें इन्हें सेल करना चाहिए? बहुत सारे सवाल हमारे दिमाग में आते हैं इस तरीके के मूवमेंट में। और मैं हमेशा बोलता हूं, रूल, रूल ही आपको युद्ध में विजय दिला सकता है। रूल, एक डिसिप्लिन, एक कंसिस्टेंसी और रेगुलरिटी ही हमें विजय दिलाएगा। तो आज मैं लाइव ट्रेड करूंगा और तब तक लाइव ट्रेड करूंगा जब तक ये प्लस में कन्वर्ट नहीं हो जाता। हो सकता है कि आज ही प्लस में कन्वर्ट हो जाए, हो सकता है मुझे और एक दो दिन ट्रेड करना पड़े लगातार तब प्लस में कन्वर्ट हो, लेकिन ये वीडियो मैं आपके साथ तब तक ट्रेड करूंगा जब तक मुझे एक अच्छा प्लस देखने के लिए मिलेगा। सो, यहाँ पर मैं 100 क्वांटिटी केवल जस्ट फॉर सेक मैं हमेशा आपको सिखाने के लिए ट्रेड करता हूं, जैसा कि मैंने हमेशा बोला। यहाँ पर मैं एक बड़ा वॉल्यूम भी कर सकता हूं, लेकिन मैं बड़ा वॉल्यूम इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं हमेशा आपको सिखाने के लिए ट्रेड करता हूं। तो यहाँ पर 38,300 का कॉल option मैं सेल करूंगा, साइमल्टेनियसली 39,300 का एक कॉल option बाय भी करूंगा। बिना डरे बिना रुके एक डिसिप्लिन पर मैं चलूंगा। Market एक अच्छा गैप डाउन खुला और यहाँ पर कॉल सेल करने के लिए करेज चाहिए, लेकिन मेरे अंदर वो करेज एक स्ट्रेटजी की वजह से आ रहा है, क्योंकि मुझे पता है कि जब भी मैं किसी स्ट्रेटजी पर काम करूंगा तो मैं जरूर जो मेरा एंड रिजल्ट होगा वो प्रॉफिटेबल होगा। हाँ, इस ट्रेड में मैं गलत हो सकता हूं, मुझे स्टॉप लॉस मिल सकता है। कैमलियन ट्रेडर की तरह मैं अपनी ट्रेड को चेंज करूंगा और अपना एक गिरगिट की तरह, एक कैमलियन की तरह Market के हिसाब से मेरी स्ट्रेटजी मेरे को मेरा कलर भी बदलवा देगी। सो, मैं बिल्कुल डरा हुआ नहीं रहूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे राइट समय पर एक एग्जिट मिलेगा और मैं पुट्स में भी एंट्री करूंगा। अगर कैमलियन ट्रेडर पकड़ बनाता है। और अगर Market यहीं से नीचे जाता है तो मैं एक अच्छे प्रॉफिट में रहूँगा, Market यहाँ पर खड़ा रहता है तो भी मैं एक अच्छे प्रॉफिट में रहूँगा, और Market यहाँ से ऊपर जाता है तो मुझे ट्रेड में एक छोटा सा एसएल मिलके मैं पुट ऑप्शंस को राइट करूँगा। हो सकता है ये प्रॉफिट आज ही कन्वर्ट हो जाए, हो सकता है एक दिन, दो दिन, तीन दिन लगे, बट ओवरऑल जब भी मैं स्ट्रेटजी को स्टॉप करूँगा वो मुझे एक अच्छे प्रॉफिट में दिखेगी। सो, देखिए लाइव ट्रेड करने जा रहा हूँ, इस समय नौ बज के पैंतालीस मिनट का समय हो रहा है, सिर्फ हंड्रेड क्वांटिटी कर रहा हूँ। मेरा पर्पज यहाँ पर कोई बड़ा प्रॉफिट दिखाना नहीं है, सिर्फ आपको एक प्रोसेस दिखाना है। जो लोग Intraday Horse Riding Strategy पर ट्रेड कर रहे हैं, जिससे वो समझ सकें कि क्या वो सही कर रहे हैं, किस तरीके से हमें ट्रेड करना है, तो वो अपने ट्रेड्स मैच कर सकते हैं। Thirty eight thousand three hundred का कॉल option मैं यहाँ पर सेल कर रहा हूँ। नाइन फोर्टी फाइव का समय है और ये देखेगा ये मैंने सेल कर दिया है। आप देख सकते हैं नीचे three fifty four point five zero, around three fifty five पर ये सेल हुआ है। और साइमल्टेनियसली, क्योंकि बिना हेजिंग के हमें कभी भी ट्रेड नहीं करना है, that is the rule number one of the market. तो मैं यहाँ पर हेजिंग भी बाई कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं हेजिंग मैंने बाई किया अराउंड 57 पर, और जो प्रोडक्ट सेल किया है बिल्कुल लाइव आपके सामने कर दिया है अराउंड 354 पर। सो 354 पर हमने सेल किया है और 57 पर हेजिंग बाई किया है। Market यहाँ से ऊपर की तरफ जा रहा है, बट I am smiling क्योंकि मुझे पता है कि एंड रिजल्ट जो होना है वो मेरे प्रॉफिट का ही होना है। लाइव 29 अगस्त का दिन लाइव ट्रेड कर कर इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं कि सर प्लीज लाइव कीजिए जिससे हम ट्रेड्स को मैच कर सकें। तो मैं बिल्कुल लाइव इसको ट्रेड कर रहा हूँ, एक हैंडसम प्रॉफिट के समय ही रोकूँगा, स्टॉप लॉस आएगा तो ट्रेड को कंटिन्यू करूँगा। आप देख सकते हैं Market बेचते ही तेजी से ऊपर की तरफ जाता हुआ, बट मेरा रूल डिसिप्लिन कंसिस्टेंसी पर मुझे पूरा भरोसा, पूरा कॉन्फिडेंस, और मुझे पता है कि मैं जो रिजल्ट होगा वो प्लस में ही कन्वर्ट होगा। सो देखते हैं आगे Market किस तरीके से रिएक्ट करता है और मैं आपसे कनेक्ट करूँगा जैसे ही मुझे कोई भी कैमलियन ट्रेडर अगर कलर बदलना होगा तो मैं आपसे कनेक्ट करूँगा, और अगर सेम ट्रेड कंटिन्यू रहती है तो फेयर एनफ, ट्रेड बदलती है तो भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हर चीज का मतलब है profit. Stock market strategy discipline means profit. So wait करते हैं नेक्स्ट ट्रेड का। हेलो फ्रेंड्स, तो अब हम आ चुके हैं live intraday horse riding strategy पर हम चल रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुझे एक डायरेक्शन चेंज मिल रही है और यहाँ पर जो पकड़ नजर आ रही है वो बुल्स की पकड़ फिर से मजबूत हो रही है Market में। तो यहाँ से Intraday Horse Riding Strategy के अकॉर्डिंग मैं बुल्स की तरफ जाऊँगा तो 38,300 का कॉल option जो मैंने सेल किया था उससे मैं आउट आऊँगा और अपनी हेजिंग जो मैंने की थी उससे भी मैं यहाँ पर बाहर जाऊँगा। तो आप देख सकते हैं उस ट्रेड से मैं बाहर हो गया हूँ दोनों से। यहाँ पर ये कॉल option मैंने बाई कर लिया है और पुट option, और यहाँ पर साइमल्टेनियसली मैं पुट option में एंट्री ले रहा हूँ। आप सब देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर बुल्स की पकड़ मुझे दिखाई दे रही है, तो ये हमने सेल कर दिया पुट option और रूल के हिसाब से मैं यहाँ पर बाई भी कर रहा हूँ पुट ऑप्शंस, जो कि एक हेजिंग का पार्ट है। तो बिल्कुल लाइव हमने पूरी ट्रेड हिट कर दी है। पूरे डेटा को अब हम यहाँ पर एनालाइज करेंगे कि पूरा डेटा किस तरीके से वर्कआउट करेगा। सो मैं इसका एक एक्सेल बना लेता हूँ जिससे हम इसको समझ पाएंगे। तो बिल्कुल लाइव हम ट्रेड कर रहे हैं और ये मैं इसलिए लाइव कर रहा हूँ कि जब भी कोई बड़ा गैप अप गैप डाउन होता है या कुछ भी होता है तो बहुत सारे लोग पैनिक करते हैं, लेकिन जब आप रूल पर चलते हैं तो आप एक बहुत अच्छे हमेशा प्रॉफिट में रहते हैं। तो इस ट्रेड में आप देख सकते हैं मुझे around thirty four three four four six around thirty five points का मुझे कॉलों में प्रॉफिट हुआ है। तो this is the sell rate, this is the buy rate और यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ पॉइंट्स। सो आप देख सकते हैं। सो सेल जो हमने किया था और जो हमने बाई किया है उन दोनों के रेट हमें यहाँ पर मिल जाएंगे। So this is the buying and selling rate और इसमें हमें अराउंड थर्टी फाइव पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ है। तो पहली ट्रेड में हमें थर्टी फाइव पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ और जो हमारी हेजिंग की लेग थी उसको भी हम चेक कर लेते हैं जरा। सो मैं एफ थ्री करके लाइव चेक करूंगा। आप देख सकते हैं थ्री फिफ्टी थ्री को जिसको हमने बेचा था उसको हमने खरीदा है थ्री ट्वेंटी वन में। So this is sell minus buy. So यहाँ पर हमें अराउंड थर्टी टू, इनफैक्ट थ्री fifty four में बेचा था तो थर्टी थ्री पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पर जो हमने कॉल option, इसके भी रेट चेक कर लेते हैं, जो हमने हेजिंग के लिए बाई किया था आप देख सकते हैं fifty seven point six five पर वो हमने एग्जिट किया है फोर्टी फोर पर। सो फिफ्टी सेवन का जो हमने बाई किया था उसको हमने फोर्टी फोर पर एग्जिट कर दिया है। So this was the bear trade जो हमें मॉर्निंग में मिली और साइमल्टेनियसली उसी समय हमने एंट्री की बुल ट्रेड्स में, जहां पर हमने थर्टी एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड का पुट option बेचा है थ्री फोर्टी टू में। आप सब लाइव देख सकते हैं। तो three forty two we have sold this option and हमने जो हेजिंग बाई की है वो हमने बाई की, आप सब देख सकते हैं सिक्सटी नाइन में। सो यहाँ पर सिक्सटी नाइन में हमने हेजिंग बाई कर लिया। लाइव हम लोग बिल्कुल ट्रेड कर रहे हैं और मेरा ट्रेड करने का पर्पज है कि जो लोग Intraday Horse Riding Strategy को ट्रेड कर रहे हैं वो देख सके कि कैसे बड़े गैप अप गैप डाउन में होने के बावजूद भी मैं ओवरऑल प्रॉफिटेबल भी निकलूंगा। गारंटेड हम लोग प्रॉफिट निकलेंगे, सब्जेक्ट टू कंडीशन की हम स्ट्रेटजी को पूरा फॉलो करें। तो डेट है ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त की। कोई ज़रूरी नहीं है मैं आज ही प्रॉफिटेबल हूँ, हो सकता है दो दिन, तीन दिन, चार दिन मुझे लगातार मैं ट्रेड करता रहूँगा और मैं स्ट्रेटजी को तभी स्टॉप करूँगा जब मैं एक प्रॉफिट में रहूँगा। तो अब देखते हैं आगे किस तरीके से स्ट्रेटजी रिएक्ट करती है। बहुत मजा आने वाला है क्योंकि Market ऑलवेज गिव्स एक्साइटमेंट्स, और अगर आप रूल पर है तो ये मजा डबल हो जाता है क्योंकि आपको एक प्रॉफिट, एक प्रॉफिट का कंफर्मेशन हो जाता है कि स्ट्रेटजी तभी रुकेगी जब हम प्रॉफिट में होंगे। तो इस समय मुझे अभी 20 पॉइंट्स का प्रॉफिट है। अभी हम लोग लाइव ट्रेड कर रहे हैं और देखते हैं किस तरह रिएक्ट करता है। जो भी लोग Intraday Horse Riding Strategy को ट्रेड करते हैं वो एक एक ट्रेड अपने मिला सकते हैं कि वो सही कर रहे हैं या नहीं। तो अब हमने ये पुट और ये पुट option बाई कर लिया, देखते हैं स्ट्रेटजी आगे किस तरीके से रिएक्ट करती है। फिर से कनेक्ट करूंगा जैसे ही कोई चेंज मिलता है। सो फ्रेंड्स कनेक्ट करते हैं अगेन, देखते हैं क्या यहाँ से बुल्स की पकड़ बन पाएगी, क्या स्ट्रेटजी सही है, और अगर स्ट्रेटजी गलत है तो वो मुझे किस तरीके से यहाँ से फिर से बियर में एंट्री कराएगी। Chameleon trader automated option adjustment कितनी खूबसूरत तरीके से होगा अब हम देखेंगे। तो कनेक्ट करते हैं फिर से नेक्स्ट मूव पर। सो फ्रेंड्स लाइव हम लोग चल रहे हैं और जो पुट option हमने सेल किया था, जैसा कि intraday horse riding strategy signal मिला कि यहाँ से बुल्स की पकड़ मजबूत होगी और Market फिर से रिकवरी कर सकता है। मैंने कुछ भी दिमाग नहीं लाया, मैंने एक डिसिप्लिन को फॉलो किया और आप देख सकते हैं कि जो प्रोडक्ट हमने अभी अभी सेल किया था 342 पर, उसका रेट अब 290 के आसपास घूम रहा है, 295 चल रहा है और मैं अभी भी ट्रेड में आराम से बैठा हूँ, मुझे कोई जल्दबाजी नहीं है। और देखते हैं कि किस तरीके से कवर होता है। आज का मेरा ट्रेड करने का उद्देश्य सिर्फ ये था कि बहुत लोग ऐसे वर्ड्स यूज करते हैं कि गैप अप, गैप डाउन खुला तो किस तरीके से रिएक्शन होगा, विक्स बढ़ जाएगी, किस तरीके से ऑप्शंस रिएक्ट करेंगे। और मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको कुछ भी ध्यान नहीं देना, आपको ध्यान देना है तो अपने रूल, डिसिप्लिन, कंसिस्टेंसी। ये देखिए मैं सेम वॉल्यूम ट्रेड कर रहा हूं, मैं वॉल्यूम के साथ प्ले नहीं कर रहा हूं, मैं कोई खुश नहीं हूं, मैं कोई दुखी नहीं हूं, बिल्कुल इमोशनलेस मैं ट्रेड करता चला जा रहा हूं और देखते हैं किस तरीके से चलता है। और मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जरूरी नहीं है कि मुझे आज प्रॉफिट ही हो, लेकिन ये श्योर है कि जब भी मैं अपनी स्ट्रेटजी को होल्ड करूंगा, हो सकता है आज ही प्रॉफिट हो, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, मैं ओवरऑल एक बहुत ही अच्छे प्रॉफिट में इस स्ट्रेटजी को होल्ड करूंगा। तो आप देख सकते हैं लाइव हम अभी चल रहे हैं और आज मैं इसको पूरे दिन आपके साथ ट्रेड करूंगा। अगर हम आज छोटे मोटे लॉस में निकले तो कल फिर करूंगा, फिर करूंगा। अगर आज प्रॉफिट में निकले तो हम छोड़ भी सकते हैं, that's totally dependent at us. लेकिन हमें किसी भी स्ट्रेटजी को प्रॉफिट में ही रोकना है, लॉस में नहीं रोकना है, लेकिन एक डिसिप्लिन, एक कंसिस्टेंसी के साथ।
मेरे ट्रेड करने का पर्पस सिर्फ यही कि आज एक बहुत अच्छा गैप डाउन देखने के लिए मिला, हमें कॉल option सेल का सिग्नल मिला, जहां पे कॉल सेल करना बहुत ही डेयर टास्क होता है जब Market एक अच्छे गैप डाउन के साथ खुल रहा है और उस जगह कॉल option को सेल करना रियली एक डेयर टास्क होता है। लेकिन हमने रूल के हिसाब से सेल किया और वहां से मुझे एक chameleon trader automated option adjustment strategy ने दिया और मैंने कॉल option को चेंज करके पुट option को राइट किया। आप देखते हैं किस तरीके से आगे रिएक्शन होता है। बारह बज के चालीस मिनट का समय, अभी भी बुल्स ने पकड़ बनाई हुई है strategy में, और अगर आप देखेंगे तो सुबह सुबह बियर्स की पकड़ थी, बट धीरे धीरे bulls are trying to fight with bears और बुल्स की पकड़ धीरे धीरे मजबूत होती जा रही है। तो देखते हैं आगे किस तरीके से रिएक्शन होता है, ट्रेड में बने हुए हैं और आगे देखते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस समय इन पुट्स का रेट अराउंड दो बजे का समय है और चल रहा है अराउंड three hundred and ten. So three hundred and seven, three hundred and five, around three hundred से थ्री हंड्रेड टेन के बीच का रेट है जो अभी यहाँ पर अराउंड घूम रहा है। अराउंड दो बजे का समय है और ऐसे Market में बियर ट्रेड बनाना जो हमने मॉर्निंग में बनाया जब Market गैप डाउन था, और फिर ऐसे गैप डाउन Market में पुट option को सेल करना एक सही में डेयर डेविल डिसीजन प्रतीत होता है। लेकिन strategy को जब हम फॉलो करते हैं, अभी देखिए 300, 299, तेजी से नीचे की तरफ 298, 297, कितनी तेजी से नीचे की तरफ पुटों के रेट्स जा रहे हैं। और जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि बुल्स की पकड़ बन रही है, तो आप देख सकते हैं बुल्स अपनी पकड़ बनाते जा रहे हैं। तो अब तीन बजकर पंद्रह मिनट पर इस पुट के रेट को देखेंगे क्या रहेगा, उसको कैप्चर करेंगे। देखिए 295, 290 की तरफ जा रहा है और देखते हैं कि आज हमें किस तरीके का प्रॉफिट जनरेट होता है। लाइव बिल्कुल चल रहा है, आप देख सकते हैं इस समय ट्रेड में हमें अराउंड 45 पॉइंट्स का प्रॉफिट हो रहा है और जो हेजिंग ली हुई है वो भी 56 के रेट पर चल रही है। अब तीन बजकर पंद्रह मिनट पर हम इसको रिव्यू करेंगे और देखते हैं हमारे आज उनतीस अगस्त, 29 अगस्त को किस तरीके से ये strategy रिएक्ट करती है। तो कनेक्ट करेंगे अगेन आगे वाले पीरियड में और चेक करते हैं, हो सकता है दो तीन दिन जुड़ेंगे और एक अच्छे प्रॉफिट की प्राप्ति करेंगे। तो देखते हैं आगे किस तरह रिएक्शन होता है।
क्या आप ऐसी Strategies ढूंढ रहे हैं जिसमें मिनिमम ड्रॉडाउन एंड 100% हेजिंग के साथ आप कंसिस्टेंट रेगुलर मनी बना सकें? तो आप IBBM का ऐप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से डाउनलोड कीजिए।
हेलो फ्रेंड्स, सो आज 30 अगस्त का दिन और Intraday Horse Riding Strategy में आज हम फिर से ट्रेड करेंगे। और कल वेडनेसडे का दिन है और Market ऑफ है, थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त गणेश चतुर्थी का दिन है। तो आज के दिन में ऑप्शंस ऐसे रिएक्ट करेंगे जैसे वेडनेसडे का दिन हो, एक्सपायरी से एक दिन पहले हो और मुझे मेरे रूल के हिसाब से यहाँ पर एक बुल सिग्नल जनरेट हो रहा है, तो मैं यहाँ पर पुट option सेल करूंगा। 38,700 का पुट option मैं सेल करूंगा और एक इसकी ऑब्वियसली मैं एक हेजिंग भी करूंगा। सो हेजिंग के लिए मैं सेलेक्ट करूंगा 37,700 का पुट option, क्योंकि मेरे पास एक प्रॉपर स्टॉप लॉस भी अवेलेबल है ट्रेड में। और हो सकता है कि बुल ट्रेड ही मुझे ऊपर की तरफ ले जाए, हो सकता है मुझे कैमलियन ट्रेडर की तरह अपना कलर बदलना पड़े। सो, अब हम ट्रेड बनाने जा रहे हैं। 100 क्वांटिटी पर हमने ट्रेड किया था, लाइव ट्रेड किया था हमने कल, जो कि आप देख सकते हैं। कल हमें एक गैप डाउन के बाद फिर हमने ट्रेड किया और कल हमें ओवरऑल 32 पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ था। ये हमने कवर किया था 326 और हेजिंग को 65 पर वाइंड ऑफ किया था। तो लाइव ट्रेड अब मैं आपके सामने हिट करने जा रहा हूँ। 38,700 का पुट option मैं आपके सामने लाइव सेल करूंगा और क्वांटिटी को मैं सेम रखूंगा। मैं कोई एक्साइटेड नहीं होऊंगा जैसे नॉर्मल लोग हो जाते हैं कि कल प्रॉफिट आया तो आज क्वांटिटी ज्यादा मारते हैं, आज हम बड़ा प्रॉफिट बनाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है, हम एक डिसिप्लिन पर चलते रहेंगे और कितने खूबसूरत तरीके से मैं प्रॉफिट बनाऊंगा आप देखिएगा। तो ये मैंने सेल किया है ट्रिपल टू पर, ट्रिपल टू पर इसको सेल कर दिया। और हमेशा की तरह जैसे कि हेजिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, हेजिंग हमें लेना ही है हमेशा। तो यहाँ पर मैं एक हेजिंग भी आप सबके सामने ये देखिए लाइव मैंने ले लिया। तो हमने बाई किया है अराउंड 27 पर और सेल किया है, जो कि हम यहाँ पर लाइव रेट देख सकते हैं, वो हमने सेल किया है। This is what you can see here. Just one second, 100 quantity हमने यहाँ पर सेल की है ट्रिपल टू पर। सो अब हम चलते हैं अपने रेट्स राइटिंग की तरफ। तो यहाँ पर हमने सेल किया है ट्रिपल टू पर, इस पुट option को हमने सेल कर दिया है। 38,700 का पुट option है, इसको हमने सेल कर दिया है ट्रिपल टू पर। सेम क्वांटिटी को हम ट्रेड कर रहे हैं और साइमल्टेनियसली हमने बाई कर लिया है 37,700 के पुट option को, और लगातार हम इसमें रूल के हिसाब से ट्रेड करते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, have a look here. So this is what we have done and 37,700 का पुट ऑप्शंस यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मैंने बाई किया है at a price of 27। So 27 के प्राइस पर हमने किया है बाई और ट्रिपल टू पर कर दिया है सेल। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि Market ऑलरेडी बहुत अच्छे गैप अप ओपनिंग के साथ खुला और यहाँ पर बहुत इमोशंस आते हैं कि यार स्ट्रेटजी बोल रही है, बुल सिग्नल है, क्या मुझे बुल ट्रेड बनानी चाहिए, क्या Market यहाँ से कवर नहीं होगा, सेंटिमेंट्स निगेटिव हैं, कहीं वॉर की न्यूज तो कहीं रिसेशंस की तो कहीं इकोनॉमी की। बट मैं अपने रूल, अपनी डिसिप्लिन, अपनी कंसिस्टेंसी को बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा, अपने डिसिप्लिन को लगातार फॉलो करूंगा और आप देखेंगे कितने खूबसूरत तरीके से हम इस स्ट्रेटजी को एक अच्छे प्रॉफिट में बंद करेंगे। सो, अब देखते हैं आगे किस तरीके से कवरेज होता है। बहुत मजा आने वाला है क्योंकि Money always give us enjoyment, happiness, fun. And I am sure चाहे एसएल कटे चाहे टारगेट आए, ओवरऑल तो मैं प्रॉफिट में ही निकलूंगा। That is the power of the strategy, that is the power of any concepts, logic जब आप काम करते हैं। सो आप देखते हैं किस तरीके से आगे रिएक्ट करता है। बहुत ही देखिए यहाँ पर कुछ लोगों को एक्साइटमेंट आता है, मेरे प्रोडक्ट के सेल करते ही उसका रेट 200 से नीचे की तरफ जा रहा है। यहाँ पर बहुत लोग बहुत खुश हो सकते हैं कि यार हमने ज्यादा वॉल्यूम क्यों नहीं ट्रेड किया, कल भी प्रॉफिट आया था, क्या आज हमें ज्यादा वॉल्यूम ट्रेड करना चाहिए? और इन सब सवालों का जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं। हमें अपने डिसिप्लिन पर कंसिस्टेंट रेगुलर ट्रेड करना होगा। अब कनेक्ट करते हैं आगे जैसे ही, और जो लोग Intraday Horse Riding Strategy पर ऑलरेडी काम कर रहे हैं वो अपने ट्रेड को मैच भी कर सके, ये भी मेरा एक पर्पज है यहाँ पर लाइव ट्रेड दिखाने का। सो सब लोग मैच कीजिए जो कर रहे हैं, अपने अपने ट्रेड्स को मैच कीजिए और देखते हैं आगे किस तरीके से रिएक्शन होता है। सो फ्रेंड्स, लाइव इस समय ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट का समय है और ऐसे समय में, ऐसे बाजार में जहां पर हमें एक बहुत अच्छा गैप डाउन देखने के लिए मिला था, वहां पर हमने पुट option, कल एक गैप डाउन देखने के लिए मिला था, वहां पर हमने कॉल option सेल की, फिर chameleon trader put option sell की, कवर किया और आज सुबह सुबह 30 अगस्त को हमने पुट option सेल की थी लाइव ट्रिपल टू पर और साइमल्टेनियसली हमने बाई की थी 27 पर। और आप देख सकते हैं इस समय उनका रेट चल रहा है 19 और 150। इसको बोलते हैं इमोशनलेस ट्रेडर। लाइव जो लोग Intraday Horse Riding Trade कर रहे हो अपने ट्रेड्स मेरे साथ मिला सकते हैं। हमने बिल्कुल लाइव ट्रेड हिट किया हुआ है और देखिए इस समय कितने खूबसूरत तरीके से मुझे अराउंड 70 पॉइंट्स का प्रॉफिट और हो रहा है। सिर्फ 100 क्वांटिटी पर मैं ट्रेड कर रहा हूं। तो अगर हम यहाँ क्वांटिटी की बात करें तो क्वांटिटी भी लिख लेते हैं, सेम क्वांटिटी मैं लगातार ट्रेड कर रहा हूँ, क्वांटिटी के साथ प्ले नहीं करूंगा। 100 क्वांटिटी हम लगातार ट्रेड करते चले जा रहे हैं, एक रूल पर, एक डिसिप्लिन पर। और आप देख सकते हैं कि इस समय अगर आप देखेंगे तो मुझे अराउंड कल मुझे प्रॉफिट हुआ था 32 पॉइंट्स का, अभी भी 50 पॉइंट्स आ रहे हैं and I am enjoying it. क्यों, क्या अब आ देखिए यहाँ पर अगर आपके पास कोई रूल नहीं है, कोई स्ट्रेटजी नहीं है, तो बहुत सारे सवाल हमारे माइंड में आते हैं कि क्या मुझे अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्या ये फिर से पलट जाएगा, क्या ये और ऊपर जा सकता है, क्या ये रेंज में रहेगा। बहुत सारे सवाल और सब सवालों का एक ही जवाब, और वो है intraday horse riding strategy, rule, discipline, consistency को रेगुलरिटी के साथ मैं काम करते चला जा रहा हूं और मनी आ रही है, एंजॉयमेंट हो रहा है। ऐसा लग जाए कि कोई बात नहीं, हो सकता है अभी जितने पॉइंट्स मैंने कमाए सारे निकल जाएं, फिर आ जाएंगे, आते रहेंगे लगातार नए नए सेट प्रॉफिट्स के बनते चले जाएंगे। सिर्फ जैसा कि मैंने आपसे बोला था, स्ट्रेटजी को तभी रोकना जब आप हैंडसम प्रॉफिट में हो, वरना आप करते रहिए और ओवरऑल आप एक अच्छे प्रॉफिट में आएंगे। और मीनवाइल जैसे कि लाइव Market चल रहा है तो मैं अपनी एक लिखी हुई पोएम जो मैंने बाजार में पंद्रह सत्रह सालों के अनुभव के बाद लिखी है, जहां पर मैंने बहुत एक्सपर्ट्स को जो कि अपने आप को स्वामी बताते हैं ट्रेडर्स का, और सबको अधिकतर लोगों को बिना किसी डिसिप्लिन बिना किसी रूल के काम करते देखा और उन्हें लॉस में पाया है। तब मैं ये पोएम लिखता हूँ, सुनिएगा ध्यान से। और शुरू की दो लाइनें जो हैं वो है Market के लिए, नेक्स्ट टू लाइंस वो हैं अनुभव जो मैंने देखा है लोगों का, लास्ट टू लाइंस जो मैंने अपने दिल से लिखी हैं आप सबके लिए वो मैं सुनाना चाहूँगा। तो पहली दो लाइन Market के लिए, हे जलाकुंड हे शक्तिनाथ, ये अर्थशास्त्र के तुम दाता, Future option और शेयर तुम ही तो बस विधाता। हे जलाकुंड हे शक्तिनाथ, ये अर्थशास्त्र के तुम दाता, Future option और शेयर तुम ही तो बस विधाता। रिटेलर एक्सपर्ट या हो कोई ट्रेडर्स का भी स्वामी, दृष्टि घुमाई पाई तब चारों तरफ हानि हानि। दृष्टि घुमाई पाई तब चारों तरफ हानि हानि। प्रज्वलित अनोखी शक्ति तब, प्रज्वलित अनोखी शक्ति तब, अंधेरों में राह दिखाती है। मेरी option Strategy तब युद्ध में विजय दिलाती है। मेरी option Strategy तब युद्ध में विजय दिलाती है। सो फ्रेंड्स, लाइव अभी भी हमें कोई भी कैमलियन ट्रेडर में चेंज देखने के लिए नहीं मिला। लाइव ट्रेड कर रहा, मेरे अंदर कोई डर नहीं है, कोई लालच नहीं है। जब तक सिग्नल नहीं मिलेगा, जब तक मुझे इंडिकेशन नहीं मिलेगा, मैं कुछ नहीं करूंगा। आराम से बैठा हूँ। सुबह ट्रेड मारा था, अराउंड दो घंटे का समय हो गया, कुछ भी नहीं किया, जीरो स्क्रीन टाइम। और अब नेक्स्ट ट्रेड का मुझे इंतजार है। हो सकता है क्या यही पुट हंड्रेड रुपए की तरफ जाएगी, क्या मैं पुट से कॉल में आऊंगा। क्लाइमैक्स बना हुआ है, लेकिन हर क्लाइमैक्स का एक ही एंड रिजल्ट की ओवरऑल मैं प्रॉफिट में ही निकलूंगा स्ट्रेटजी से। तो देखते हैं आगे Market किस तरीके से रिएक्ट करता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर मैंने ट्रेड हिट किया और इस समय समय हो रहा है एक बजकर पंद्रह मिनट, अराउंड फोर आवर्स निकल चुके हैं और मेरा स्क्रीन पर टाइम रहा है जीरो, जीरो स्क्रीन टाइम। मुझे अपने ऑफिस का काम करना है या कोई अनदर बिजनेस करना है, कुछ भी, स्क्रीन टाइम जितना कम होगा उतना ही बेहतरीन तरीके से आप प्रॉफिट बना पाएंगे। और जिस प्रोडक्ट को हमने लाइव सुबह सेल किया था ट्रिपल टू पर, उसका रेट रह गया आधा, एक सौ ग्यारह। But I am not happy, I am not sad, I am not excited, क्योंकि मुझे पता है कि overall stock market is a synonym for profit for those people who follow rule, discipline and consistency. That is the main key. क्या आपके पास कोई ऐसी स्ट्रेटजी, कोई रूल है, कोई डिसिप्लिन है जिसको आप कंसिस्टेंट रेगुलर बेसिस पर कर सकते हैं, तभी आप वो प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। सो, इस समय अगर आप देखें तो 110 का रेट है और इसका 20 का रेट है, तो अगर मैं इसे इस समय स्क्वायर ऑफ करूं तो 110 पर ये बाई होता है, 20 पर ये स्क्वायर ऑफ होता है। और इस समय अगर आप देखेंगे तो जी हाँ, मुझे 13,700 अराउंड 14,000 का प्रॉफिट हो रहा है। बिल्कुल लाइव उनतीस अगस्त तीस अगस्त, एक दिन बाजार इतना ज्यादा गैप डाउन खुला, आज बाजार गैप अप खुला, बट एक रियल ट्रेडर वो है जो डायनामिक ट्रेडर है, जिसको gap up gap down volatility का कोई फर्क नहीं पड़ता, जिसको फर्क किसी चीज का नहीं है, चाहे Market. रियल प्रोफेशनल ट्रेडर कौन है देखिए समझिए, वो है रियल प्रोफेशनल ट्रेडर जो market up down range bound, छोटा सा ऊपर छोटा सा नीचे, किसी भी तरीके के Market में अपने ट्रेड्स को मैनेज कर सके। दिस इज नॉट इंपॉर्टेंट कि आप हमेशा सही हो। यहाँ देखिए मैंने एक स्टॉप लॉस लिया है, यहाँ देखिए मैंने अपनी हेजिंग में लॉस लिया है, यहाँ देखिए मैंने एक स्टॉप लॉस लिया है, but yes I am happy because stop loss is just a transaction to get a consistent regular money. हालांकि अभी मैं इसे स्क्वायर ऑफ नहीं करूंगा क्योंकि मैं पूरे रूल को फॉलो करूंगा। लालच, लालच आपको इस समय फील हो सकता है, बट मुझे कोई लालच नहीं है, मैं इस पैसे से कोई लालच नहीं कर रहा हूं। मैं पूरे डिसिप्लिन की तरह, क्योंकि stock market is like a video game, मुझे यहाँ पर पॉइंट्स इकट्ठे करने हैं, मैं इमोशनलेस इन पॉइंट्स को बढ़ाता चला जाऊंगा। तो लाइव ट्रेड करें, अभी थर्टीन फोर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट है, आगे देखते हैं किस तरीके से रिएक्शन होता है। एक अच्छे प्रॉफिट पर ऑब्वियसली मैं इसको होल्ड करूंगा और ये कंसिस्टेंट आप इस तरीके के प्रॉफिट्स के सेट्स बना सकते हैं। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डिसाइड करेंगे। यहाँ मैं थाउजेंड क्वांटिटी भी हिट कर सकता था, टू थाउजेंड भी, लेकिन एक ऐसी क्वांटिटी जो आप रोजमर्रा में हिट कर सकते हैं और एक अच्छा अमाउंट बना सकते हैं। मैं इसी तरीके की क्वांटिटी आपको रियल में हिट करके दिखाना चाहता हूँ। सो अब कनेक्ट करते हैं आगे। अभी भी बुल रन बना हुआ है, बहुत सारे एक्साइटमेंट फिगर। क्या ये पुट जीरो की तरफ जाएगी? क्या मैं फिर से अपना कलर चेंज करूंगा? जानने के लिए जुड़े रहिए, देखते हैं आगे किस तरीके का कॉम्बिनेशन हमें मिलता है। तो कनेक्ट करते हैं अगले कैमलियन ट्रेडर किस तरीके से चेंज होता है। वी आर here live और तीन बजकर पंद्रह मिनट का समय है। सुबह सुबह ट्रेड बनाया था नाइन थर्टी पर, कोई एक्शन नहीं मिला पूरे दिन, बिल्कुल रूल डिसिप्लिन पर इस पुट option पर अभी भी टिके हुए हैं और पुट option का रेट अभी हमारी आइस के सामने चल रहा है फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री।
सो, मैं अब इसे स्क्वायर ऑफ करूंगा, अपनी हेजिंग को भी स्क्वायर ऑफ करूंगा और आज का हमारा Intraday हॉर्स राइडिंग क्या performance रहा है उसको हम लाइव देखेंगे। तो 100 क्वांटिटी पर मैंने ट्रेड किया था, तो आप देख सकते हैं 100 क्वांटिटी को मैं यहाँ पर बाई करने जा रहा हूँ। तो ये हमारा बाई हुआ है, आप देख सकते हैं 55 पर, और साइमल्टेनियसली ये 100 क्वांटिटी जो हमने हेज की थी इसको मैं सेल करने जा रहा हूँ 19 पर। सो 55 पर मैंने बाई कर लिया है और 19 पर मैंने सेल कर दिया। तो जो ट्रिपल टू पर सेल था इसको 55 पर बाई कर लिया है, जो 27 पर बाई था इसको 19 पर सेल कर दिया है। और ये देखिए दो दिन के काम करने के बाद सिर्फ 100 क्वांटिटी, अगर 100 क्वांटिटी की बात करें तो अराउंड 2 लाख रुपए का मार्जिन इसमें अप्रॉक्स लगता है, 2 से 2,25,000 रुपए का मार्जिन लगेगा। और अगर मनी की फॉर्म की बात करूं तो वाओ, उन्नीस हजार रुपए, nineteen thousand rupee in two days of trading, जो कि बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल बाजार, बहुत ही ज्यादा इमोशन से भरा हुआ बाजार, और नाइनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपी का प्रॉफिट दो दिन में हमें मिला, जहां पर मैंने बिल्कुल इमोशनलेस ट्रेड किया। आज पुट option सेल करना कितना ज्यादा, कितना ज्यादा टफ था एज ए इमोशंस की, इतने सेंटिमेंट्स नेगेटिव हैं, क्या हमें सेल करना चाहिए। और बाजार ऑलरेडी गैप अप खुला था, उसके बाद हमने इसको कवर किया और strategy ने हमें उन्नीस हजार सौ रुपये का प्रॉफिट दिया है सिर्फ दो दिन में, at a margin of approx two lakh rupees. दो लाख रुपए लगाकर नाइनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड रुपये का हमें प्रॉफिट हुआ है। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि अगर हमें कुछ पॉइंट्स का लॉस होता तो क्या होता? कुछ नहीं होता। आप लगातार ट्रेड करते रहिए, कंसिस्टेंट ट्रेड करते रहिए, आप लगातार प्रॉफिट में रहेंगे। ओवरऑल कभी भी सिंगल ट्रेड को देख करके हमें प्रॉफिट या लॉस का पता नहीं लगाना है, हमें हमेशा ओवरऑल ट्रेड करना है। और जब आप ओवरऑल देखेंगे तो आप हमेशा एक अच्छे प्रॉफिट में रहेंगे। अब हो सकता है मैं अगले दिन ट्रेड करूं तो इसमें से कुछ पॉइंट्स कम हो जाएं या ये और बढ़ जाए, लेकिन जब आप ओवरऑल चलेंगे तो ये ग्राफ निरंतर एक नई ऊंचाइयों को छूता रहेगा और आप लगातार बहुत अच्छे प्रॉफिट्स बनाते रहेंगे। दो दिन हमने लाइव किया, उनतीस अगस्त, तीस अगस्त, कल गणेश चतुर्थी का दिन है, हॉलीडे है। इकतीस अगस्त जो का ये दिन है आप देख सकते हैं। और अब सीधा एक सितंबर आएगा, तो एक सितंबर थर्सडे का दिन है, एक्सपायरी का दिन है, उस दिन भी ट्रेड कर सकते हैं, करेंगे तो पॉइंट्स हो सकता है कुछ कम हो जाए या और बढ़ जाए, लेकिन ओवरऑल आपके पॉइंट्स लगातार बढ़ते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे और बढ़ते रहेंगे। वाह, such a beautiful profit in such a volatile market, जहां पर इतना ज्यादा शोर मचा हुआ था कि पता नहीं क्या होगा बाजार में, पहले गैप डाउन फिर गैप अप, ऊपर नीचे, और उसके बाद भी बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हमने बनाया।
सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपके साथ knowledgeable video, knowledgeable content share होता रहेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे आपको इस तरीके का कंटेंट लगातार मिलता रहे। सो, आगे जाकर के कनेक्ट करेंगे और इसी तरीके के कंटेंट आपके साथ मैं शेयर करता रहूँगा। सो फ्रेंड्स, तब तक के लिए signing off for today, your host Anuj Gaur from IBBM. Thank you.